नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये dohnastation है और dohnastation का आउटर है जहां से हम आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं। यहां पर बहुत जल्द अब नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य किया जाएगा, ट्रैक्स को लिंक करने का, क्योंकि काम काफ़ी तेज़ी से dohnastation पर हो रहा है और रेल विद्युतीकरण का कार्य भी होना है। जो नए ट्रैक्स यहाँ पर पड़ गए हैं, एक रन थ्रू लाइन हो जाएगी और एक लूप लाइन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से ट्रैक्स की जो स्थिति है वो आ रही है। और आगे इसी वीडियो में हम आपको दिखाएंगे जो हमारा इज्जत नगर का लोको शेड है, उसके ट्रैक पर भी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य शुरू हो गया है। वायरिंग वहाँ पर लगानी शुरू कर दी गई है। ये वीडियो भेजा है अनमोल ने। तो यहाँ पर सामने आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो ट्रैक्स हैं उनको यहाँ पर जोड़ा जाएगा। अभी हाल ही में यहाँ पर एक लिमिटेड सबवे बनाया गया, लिमिटेड हाइट सबवे जो होता है अंडरपास टाइप का, दोहना के निकट, dohnastation के पूर्व में, जहाँ पर क्रेन्स की मदद से बड़े-बड़े सीमेंट के जो बॉक्सेस होते हैं उनको प्लेस किया गया ट्रैक के नीचे और उसके बाद ऊपर वापस ट्रैक को जोड़ा गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लूप लाइंस आएंगी dohnastation पर, क्रॉस बार्स लग गई हैं यहाँ पर, लेकिन अभी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का जो काम होना है वो अभी बाकी है। ये हम दोहना के आउटर पर खड़े हैं भोजीपुरा के दिशा में, और काफ़ी घास वास उग आई है बीच में। अभी यहाँ साफ़ सफाई होगी, वापस से लेबर लगेगी। इधर आप देख सकते हैं किस प्रकार से जंक्शन बॉक्सेस नए यहाँ पर लगा लिए गए हैं, लग गए हैं, लेकिन अभी इनमें पेंट होना है। और जब लिंकिंग का काम होगा तब यहाँ पर सारे जो पॉइंट्स वगैरह ये तैयार किए गए हैं जंक्शन बॉक्सेस में, इनको फाइनली फिर तब जोड़ा जाएगा। ये हम आपको नज़दीक से दिखा रहे हैं किस प्रकार से यहाँ पर dohnastation पर कार्य किए गए हैं। लेकिन कार्यों में अब तेज़ी आनी चाहिए, जिस गति से कार्य यहाँ पर अब ख़त्म कर लिए जाने चाहिए थे अब तक, क्योंकि छोटा सा ये हॉल्ट था पहले, अब स्टेशन बन रहा है और ट्रैक वर्क यहाँ पर करीब करीब पूरा हो गया है। मुख्य स्टेशन की अगर हम बात करें प्लेटफॉर्म्स पर, वहाँ पर तो प्लेटफॉर्म नंबर एक की दिशा में आप देख सकते हैं वहाँ पर भी लूप लाइन डाल ली गई थी और रन थ्रू ट्रैक वहाँ पर तैयार है। सिर्फ आउटर की दिशा में कार्य बाकी हैं। ये अब हम जो हमारा इज्जत नगर की जो लोको शेड वाली हमारी लाइन है, देखिए यहाँ पर आपको हम दिखा रहे हैं, देखिए किस प्रकार से ब्रैकेट्स में अब तार लगाने का जो कार्य है देखिए यहाँ पर किया जा रहा है। कार्य शुरू हो गया है क्योंकि बहुत जल्द यहाँ पर भी कार्य अब शुरू हो गया है। हालांकि जो इलेक्ट्रिक लोको हैं उनकी मेंटेनेंस का काम इज्जत नगर में शुरू हो गया है धीरे धीरे, क्योंकि भविष्य में सारे ट्रैक्स इलेक्ट्रीफाइड हो जाएंगे और डीजल लोको धीरे धीरे रिप्लेस हो जाएंगे। तो मेंटेनेंस का जो कार्य है इलेक्ट्रिक लोको का, या जो हमारी मेमू है, अभी हाल ही में महाराष्ट्र से नागपुर से मेमू भी आई थी यहाँ पर मेंटेनेंस के लिए, उसका भी यहाँ पर फिर ट्रायल रन किया गया, दौड़ाया गया खटीमा वाले सेक्शन पर। तो ये सारी चीज़ें जो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स हैं, मेमू है, उनकी मेंटेनेंस जो है वो यहीं इज्जत नगर में होगी, जिसके चलते यहाँ के जो ट्रैक्स हैं, चाहे वो डेमो शेड की तरफ जाने वाला ट्रैक हो या हमारा लोको शेड में जाने वाला ट्रैक हो, सभी ट्रैक्स यहाँ पर पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड किए जाएंगे। और इज्जत नगर का जो हमारा लोको शेड वाली जो हमारा ट्रैक है, लाइन है, आप देख सकते हैं किस प्रकार से ऊपर यहाँ पर आपको वायरिंग यहाँ पर नज़र आ रही होगी। तार लगाने का काम यहाँ पर शुरू हो गया है वायरिंग का। और चूँकि अब भविष्य में इज्जत नगर में भी लोको जो हैं वो इलेक्ट्रिक लोको आएंगे, जिनसे ट्रेन्स संचालित की जाएंगी, तो उनकी मेंटेनेंस, उनका रख रखाव यहाँ पर जब शेड में होगा तो जो ट्रैक है, जो लोको शेड जाता है इज्जत नगर के, वो ट्रैक भी पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड किया जा रहा है। तो ये था एक छोटा सा अपडेट।